वेलकम बहुत बुशागत आपका सरकारी स्लेवस यूटूब चनल पर और देखिए ये कोई वेकेंसी नहीं है अगर आप पढ़ना चाहते हो हाईर एजुकेशन लेना चाहते हो MSC करना चाहते हो BSC करना चाहते हो और बहतरीन संस्थान से तो ये वीडियो आपके लिए है अगर आप एजुकेशन करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है और उमीद करता हूँ कि आपको आज के दोर में ये ब्यात समन में आ गही होगी कि सिर्फ आठ पास करके नौकरी है दस पास करके है बारा पास करके नोकरी जो है नहीं करनी चाहिए कम से कम एक बार आप अच्छी एजुकेशन ले ले फिर आप डिसाइड करें कि आपका रुजान किस तरफ है फिर आप उस छेत्र में अपना केरियर बनाई है और उस छेत्र में अपनी जॉब कीजिया तो हम बात करते हैं नेश्ट एग्जाम एक तो यह वाला नेश्ट एजुकेशन एजुकेशन एन रिसर्च बोनेश्वर और दूसरा है यूश्ट आफ मुंबई इसका डिपार्टमेंट आफ एटोमेक इनर्जी जो है न यह दोनों मेल कर जो है नेश्ट एग्जाम 2020 को कंडग करा रहे हैं अब देखिए इसमें ज जिससे आपके तो integrated MSC कह सकते हो उसमें BSC plus MSC मतलब आपको एक PG की डिगरी दी जाएगी पोस्ट की डिगरी दी जाएगी ठीक है और इस डिगरी की मानिता काफी ज़्यादा है क्योंकि एक ऐसा कोई चोटा मुटा संस्थान नहीं है जिससे हर कोई गया admission ले लिया और उसने BSC MSC कर ली ठीक है तो अगर आप थोड़ा सा साइंस के चेतर में जाना चाते हो तो आपके लिए ये बेहतरीन options हो सकते हैं अब इसके बारे मैं थोड़ा से जनकर ये आपको और देना चाहूंगा ये मैं इसकी official website पे लेके आया हूँ आप इसमें जो नहाए neht exam.in डालेगा ये इसकी official website है सारी चीजें यहाँ पर अब इसकी eligibility के बारे मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ ठीक है eligibility क्या है कि आपको कच्छा 12 पास होना चाहिए या अगर आप कच्छा 12 में appearing हो तब भी आप इसमें भर सकते हो और आप देख सकते हैं आपकी data birth जो है ना वो 1 अग इसमें वो बच्चे इसमें जो है ना आप अपना form भर सकते हो और जो बच्चे appearing है 2020 के लिए वो बच्चे भी इसमें अपना form भर सकते हैं एक चीज और ध्याना किया कि अच्छा 12 में 60% होने चाहिए अगर आप reserve category माते हो मतलब कि SCHT फिचली handicap आते हो तो आपके 55% नंबर क से कम होने चाहिए और जो next exam होगा उसकी merit list में आपका नामाना बहुत जरूरी है ठीक है अब देखिए यहीं जो है ना eligibility की नीचे जाईएगा यहाँ पर apply online का है आप यहाँ से apply online अपना कर सकते हो और इसके बारे में detail जानकारी जो है आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते ह तो आप यहाँ से question paper भी देख पाएंगे कि 2009, 2008, 2010, 2011, 2012 में किस तरह की paper आएं तो यहाँ पर click करके जो आप अपना देख लीजिएगा मैं आपका time जाया नहीं कर रहा हूँगा ताकि आप अपनी मेनद कर सकें आप अपने career पर focus कर सकें तो old paper कहा से मिलेंगे यह सारे old paper ही प तो सारा syllabus PDF के रूप में आपको आ जाएगा, वहाँ से आप syllabus देख सकते हैं, तो अमीद करता हूँ मैंने इसकी मोटी-मोटी सारे जानकारियां आपको दे दिया है, eligibility वगरा बता दिया है, और मेरी आप से दर्ख्वास्त रहेगी कि नोकरी पीछे मत भागो, मेहनत करो, मोकरियां जग मार के पीछे आती है, तो बस best of luck आप सब लोगों के लिए, अगर वीडियो पसंद आयो तो इसे like कीजिए, और दोस्तों के साथ में share कीजिए, ताकि वो लोग भी कुछ अच्छा कर सकें अपनी जिल्दिगी में, हम आप से मिलते हैं, अगले वीडियम तब क्लिव बंदे मातरम